जै गुरुजी संगजी, गुरुजी के परिवार, गुरुजी टूडे ब्लैसिंग्स में आपका स्वागत है चैनल पर नए हैं तो चैनल को शेर करें और सबस्क्राइब करें और साथ में लगवे बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करके आल पर क्लिक कर दें ताकि डेली अपलोड होने वाले बड़े मंदिर वाले प्यारे से गुरुजी के सत्संग और ब्लैसिंग संगजी आप तक पहुंच सके अपना सत्संग गुरुजी के इस प्यारे से चैनल पर अप्रोड करवाने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देगे मारे वाटसब नमबर पर अपना सत्संग और या वीडियो किसी भी फॉर्मेट में हमें भेज सकते हैं जै गुरुजी संगजी आज का सत्संग ना ब्लेसिंग से भरा हुआ सत्संग है टाइटिल के इसाफ से आप समझ जाएंगे कि इसमें ब्लेसिंग कितनी भर भर के हैं और ये सत्संग हमारे साथ शेयर किया है गुरुजी की बहुत ब्लेस संगत है देहरा दून से अनुबि क्योंने गुरुजी से आग्या लेकर गुरुजी के इस अच्छानना इसी चैंनल पर अपना सत्संगो हो ़िया चलिए सerson स्टार्ट करते हैं। जै गुरुजीं। जै गुरुजीं। जै कुरुजीं। त invertमन जर्णन सुक्रान कुरुजी। गुरुजी महाराज कहते हैं जो सत्संग करते हैं उसका भी भला और जो सत्संग सुनते हैं उसका भी भला मैं गुरुजी महाराज से 2013 जनवरी के महेने जनवरी को 12-13 जनवरी को गुरुजी से जुड़ी थी कुछ ऐसा हुआ संघकजी कि मैं ऐसे ही, एक दिन इतनी परिषान थी और बहुत जादा परिषान थी तो बैठी वी थी और सोच ती ति मेरे न काम ने बन रह आए था कुछ का में ऐसे यटकाव और बहुत मतलब अपना माइल डी चला रही चला रही थी तो ऐसे थकी हारी बैठी तो मैंने ऐसे फेस्बुक जैसे मैंने ओन किया तो जैसे फेस्बुक अनके तो देखा कि गुरुजी महराज थे चल रहे थे और पीछे से संगत चल दी थ अआधा कि सब का भुरुजी जैसे पंजाबी में लोग कहीं कहीं को टो इस वोगे और बेठते होंगे तुदरा पता करते हैं कि पहले तो काफी कुझ्स आधा करेます संत हैं बहुत कुछ जानते हैं मतलब ऐसा कुछ मन में आ रहा था विचार कि नहीं पूछती हूं मैं तो मैंने कॉल किया संगर जी वो किसी संगर जी को तो उन्होंने कॉल उन्होंने बात करी मुझसे उन्होंने बहुत अच्छे धंग से बात करी और मैंने उनको पूछा यहां से हूं तो उन्होंने बताया कि गुरू-जी पहराज बहुत मतलब ऐसी सकती गुरुजि महराज वी जिसके भी मन में दिल दिमांग में कश़ थ तो सब कुछ सॉप्ड कर देते गुरु जी मैं चया ऐसे भी होता है तो ऐसे वो मतलब बता रहे थी तो इतना मतलब पतानेDS जैसे कि वो बता रहेते ना तो थोड़ोड़ अपर उपर से जा रहा था मेरे मैं नहीं ersona पथानी तो उन्होंने बताया कि मैं अबिका इंस्ट सेवा मांग रहा था दो मुझे भी सेवा मिल चुक या बूजी के चरणू में और फ्राइडे का दिन था साइद और उन्होंने बोला कि मैं मंदे को गुरू जी के बड़े मंदीर जाओंगा और कोई अगर परिसानी दिक्कत परिसानी हो तो बताओ मैं गुरुजी से अर्दास आपके लिए भी लगा लूँगा तो मैंने का बस ऐसे ही थोड़ा कुछ जोब और कुछ ऐसा है जोब की भी कोई दिक्कत ऐसी है कि जहां मैं काम करती थी तो बैंक सेक्टर में थी तो वहा से थोड़ा मतलब काम निकर कर रही कुछ कारण से उन्होंने हटा दिया मुझे अच्छा तो ऐसे ही थोड़ा परिसानी थी और कुछ मेरा क्या था कि संगर जी दो हजार तेईस अभी तेईस है तो 2019 से मतलब जैसे की बोलता है कोई कि मेरे जैसे मकान का मैंने खरीदना चाह 15 से सोच घरे जाए तो बहुत टाइम से मकान हो जाए बस मकान उजाए बस होता है कि चलो हमारा घर हो जाए फिर उसके बाद मैंने का चलो मैंने अभी साइड साइड मुझे सूटनी हो रहा तो मैं दूसरी साइड देख लेती हूं तो दूसरी तरह मैंने मकान पसंद कर रहा था लेकिन वही था कि बजट कर नहीं हो पा रहा था कहीं हमारा पैसा था तो वहां से आना था तो आने रहा बहुत टाइम से आई नहीं रहता दोल्होंनीच से तो ऐतनी परिसान होुए कुछ ऐसा करना चाहता थी लैगिन कि पारा मतलब लग रहा कि हो जाए लेकिन 99 पर जाके वो काम फिर से मतलब जैसे कि कुछ तयार कुछ किया ही नो इस काम के लिए है न तो एक दिन मैं ऐसे गुरू जीर से ऐसी लेटी थी बात ऐसे कर रहे थी कि कास मेरा मका ऐसे हो जाई है मैंने इतने टाइम से सोच रखी तो यह चीज हो जाई करके न तो क्या ऐसे ही मतलब अपने मन में फिर मैंने मैंने का गुरू जी कुछ ऐसे कर ना कि मैं मकान के बारे में भूली जाओं मतलब मेरी दिमाग एमें रहे कि कुछ ऐसा महथा कांद कुछ था मायने सी तो मैं मान रहती है प्छी ने काफी मतल geçी मेरा काम जाए काम हो जाए होता है हम लोग कहीं भी होता है के चलो पहले थोड़ेसा मांग लिती है माताराने से कुँछ ऐसे हूता है अपने काम के लिए तो ऐसे तो मैंने फिर मतलब गुरुजी से जैसे जोड़े तो मतलब त्याग भावनमन में आगे मेरे कि नहीं मैं सोचूंगी ने इस चीज के बारे में गुरुजी मुझे इतनी सक्ति देना कि मैं सोचू ना बस तो क्या हुआ अगए वहां से पैसे आ अगे हमारे पैसे क्या आ गए की और दूस्या मेरे में पसंद कर दो geez शीर अगवा और मैंने अब आटीन चार साल हो गए तबसे तो ईसे लटके पड़े है ऐसा कुछ हुँ सकते मैंने पूरी झोड़ दी कि नहीं ऐसा हो नहीं सकता करके उन्हों एनने का ठीक है मैडम आजाओ कर ऐसे से करके ऐसे करो तो इतने पैसे ले आझाओ बैठ जाओ ये करेंगे तो शंगा जी मैंने उनको पैसे दें लॉने बोला ऐसे करो मैंने के अंदर रेजिस्ट्री के लिंगा इस तो फिर उसके बाद क्या हूआ कि हम पैसे दिया फिर भी ऐसा है ना मेरा मन बिल्कुल ऐसे हो गया था कि हो नहीं नहीं इतनी हार गए थी जबकि मैं इतनी उमेद से लगी रहती तो काम मतलब जैसे कि कुछ भी पताने चले जैसे अपने आप भी कुछ हो रहा हो हमारे रेजिस्ट्री भी और मार्च के महनी नवर होगा क्या होगा ऐसा कुछ भी नहीं हुआ इतनी जल्दे हमारी रेजिस्ट्री हुई मकान में एकदम सिफ्ट मतलब मम्मी लोगों को बुलाया बेहनों सबको बुलाया तो मकान में ऐसे सिफ्ट होगए पता ही नहीं चला फिर मैंने लाश्ट में यह देखा कि यह एक महना मतलब काम जैसे हवा कोई आता है हवा का जूंका सारा काम मतलब हो रहा हो कुछ ऐसे ही मेरे साथ हुआ संगत जी जै गुरू जी शुकराना गुरू जी अनंतम अनंतम शुकराना गुरू जी यह काम तो मतलब जैसे कि कोई कोई फूक मार के करता है कुछ जादू चल रहा हो संगत जी अवा। δेखो कि अधेसं सोचते हैं तो वही घर मेरा गृसी निया दिलाया। संगत्जिए मे साथ है फनी घर मेरा मम्य व्ही बोली कि एकदम ये गुरू जी है ना इन्हीं की वज़े से हुआ मुझे ऐसे मतलब उन दिनों थोड़ा वो भी लगता थी फिर उसके बाद मैंने बहुत सारे गुरू जी की ऐसे कुछ चमतकार देखें कि नहीं गुरू जी नहीं किया फिर जाके मैंने अपने मैंने मेरे सिश्टर आ रखी तो मैंने बोला देखो मैंने का पता क्या हुआ मैं कि गुरू जी से जब से मैं जूड़ी ना तब से ऐसे हुआ तो वो भी बोली थे हैं ऐसा भी कुछ होता है करके तो मैंने उनको पूरा बताए गुरू जी के बारे में बहुत संग जी भले मैं पहला ससंग है लेकिन मैं अपने जैसे मेरे मा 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 मी जैसे लोग हैं तो सबको गुरुजी के बारे में बताती हूं कि गुरुजी ऐसे हैं ऐसे ऐसे परिशानी दूर करते हैं बहुत कुछ करती हूं मतलब ऐसे बताती हूं गुरुजी के बारे में और मेरा एक और छोटा सा सत्संग है कि पहले हम पंजाब में रहते थे तो स्वर्ण मंदिर जैसे हम जाते आते रहते थे तो बहुत टाइम से 10-12 साल हो गए तब से हम गई नहीं हैं तो बहुत टाइम से सोच रही थी कि जाना था जाना था जाना था हो यह नहीं पा रहा था सब्सक्राइं करें तो मेरी यस्मिरी सेद्टफ करते हैं वो negotiating मेरे साथ हमने ना में तिकत बुक कर वा दे हो देख़की और साम को कर बुख दो और दूसरे दिन थोड़ा हमारा कुछ काम था तो हम काम पर ऐसे कहीं गए थे किसे से कुछ काम था हमारा तो हम गए और जो काम होना था लेकिन थोड़ा लेट हो गए वहाँ इतनी लेट हो गए कि साम को साथ बजी की ट्रेन थी हमारी साथ बजी की ट्रेन थी और हमें जो है क्या बताएं हमें पांच साड़े पांच वहीं बच गए और इतना मतलब थोड़ा दूर है और इतनी जल्दी फिर जैसे तैसे हमारा काम हुआ जिन से काम था काम हुआ और ऐसे हम जल्दी से घर भागे जल्दी से कपड़े भी नहीं रखी थे मैंने मतलब इतनी जल्दी से तैयारी करी और हमें नहीं ऐसे बिल्कुल बोले थी मुझे कि नहीं रहंदे कैंसल करते हो गया अपनी होना इस काम नहीं होना करके और मैं लगी थी कि गुरुजी तो हमारे गुरुजी साथ है तो हो सकता है ऐसे तो मतलब उम्मीद तो थी लगी थी जै गुरुजी जै गुरुजी जै गुरुजी सुकराता गुरुज जी मैं इतना मानती हूँ गुरूजी को अब तो क्या हुआ कि हमने अपने गाड़ी उठाई तो हम चले और इतना जाम लगा था इतना जाम लगा था गुरूजी के मंत्रभा रोएस दसाहाई ओम नमस्य वैगुरुजी सदसाहाई मन में पूरे रास्ते लगी थी गुरू जी हमें पहुचा देना और मेरे हजबर अंकल बोले कि टाम कितना हुआ देख और छह पचास हो गए थे अरे तिना दूर था फिर भी मैंने गाँ क्या करू क्या करू इतना जाम है बगवान मुझे पहुचा देना गुरुजी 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 लगी थी है न और हम जो है चलते चलते जाम थार वह अरे बैस हो गया हो गया अब नहीं जा पाएंगे अब नहीं जा पाएंगे ऐसे चला था अरे नहीं तो ऐसा पता नहीं पता नहीं चला इतनी भीड के से निकले और संगर जी साथ बज़े हम railway station पे पहुंच गए साथ बज़े railway station पे पहुंच गए है ना साथ बज़े की ट्रेन थी फिर वहां से हमने गाड़ी पार्क में लगाई इतनी जल्दी दोड़ के गए फिर हमने किसी को पुछा कि एक उन्हों निकान नंबर किस तरफ फिर ज़ूसे उपर गे हम आए तो उपर वहा से निची जैसे स्टूलय में इंगी हिर्वटा वानी है तो वैसी हुई और जैसे ही हमने जैसे ही संगल कि हमने कदम रखा। वैसे ही ट्रेन चल दी जैसे लग रहा था जैसे कि किसी ने हमारे लिए ट्रेन बिल्कुल ऐसी रोकी होगी यह चीज तो मैंने बहुत संगत जी से सुनी भी है और जब खुद के साथ मेरा ऐसे हुआ ना ऐसे हुआ संगत जी तो मुझे लगा हां यह यह तो कुछ चमतकार से क कहने लगे कि यह ना एक चमतकान लगा तुझे वह तो खेर इतना मानते नहीं है लेक्नि फिर भी बोले ही कुछ चमतकान लगा तो उनको यह नहीं लग रहा था आटना कि गृूड़ जी के पर वो बोले थे पता है ऐसा हो सकता कभी ऐसे नियृ लग रोकी हो ऐसे नो कोई बस भी नहीं रोकता बस वाला बाता पूरे रास्ते में गुरुजी शुकराना गुरुजी बने मन में लगी रही गुरुजी शुकराना देखो गुरुजी ने आज देखो हमारा तो कहीं से उम्मीद ही कुछ नहीं थी और गुरुजी हम सुबह टाइम पे पहुंचे और इत लंगर परसाथ कहा रहे लेकिन गुरू जी ऐसे लगा रहा मेरे साथ ही खड़े होंगी हर जग है गुरू जी गुरू जी मैं वहां गही तो मुझे ऐसे लगा नहीं मैं ऐसे लगा कि मैं मतलब जैसे सपना देख रही हूंगे गुरू जी मेरे साथ चल ले कुछ ऐसे ही मुझ से जो भी भूल जो कुई हो संग जी माफ करना मेरा पहला ससंग है और गुरू जी के ऐसे हमारे साथ ऐसे से चमतकार होते हैं हर चीज में मतलब हर साइड से कहीं से भी कोई भी प्रॉब्लम हो गुरू जी ऐसे तर तर देते हैं ऐसे निकाल देते हैं कि मानो जैसे कि लगता है कि किसी ने हमारा हाथ इतनी मजबूत धंग से पकड़ा हुआ है संगा जी तो गुरू जी के ये चमतकार है हमारे साथ हमारे प्यारे से गुरू जी के जै गुरू जी और गुरू जी का मंतर है जो मुझे बहुत ज्यादा पसंद है गुरू जी के हर बार गुरू जी के मंतर जाब करती रहती हूं और रात को सोते से मैं भी गुरुजी के मंतर सुनके सोती हूं संगा जी सुबह उठती हूं तो गुरुजी के मंतर जाब से मेरी सुबह होती है सारे दिन भर मुझे गुरुजी गुरुजी का ही ओ रहता है करके जै गुरुजी ओम नमस्तिवाई सिवजी सदा सहाई ओम नमस्तिवाई गुरुजी सदा सहाई ओम नमस्तिवाई सिवजी सदा सहाई ओम नमस्तिवाई गुरुजी सदा सहाई जै गुरुजी संगत जी कोई भी भूल चुग योगी संगत जी माफ करना जै गुरुजी जै जै गुरुजी